आज मैं तीरंगा इतली की रेश्पी लेकर आए हूँ, इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही टेश्टी है और हेल्दी भी है, तो फ्रेंज अगर आज की मेरी ये तीरंगा रेश्पी आपको पसंद आए, तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और कमिट करना मत भूरिए, सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे, और उसमें हम एक कटोरी रवा डालेंगे, तो मोटी वाली रवा होनी चाहिए, तो हमने जिस कटोरी से रवा लिया है, उसी कटोरी से हम छास डालेंगे, तो यहां पे हम दो कटोरी छ दालेंगे और साथ में हम टेश्ट के अनुशार नमक भी डाल देंगे तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 15-20 मिनट के लिए हम इसे कभर करके डेश्ट करने के लिए छोड़ देंगे अगा थास के साथ अपनी रवाजु है वो फॉर्मिट हो जाएगी बीस मिनट हो चुके हैं हम बेटर को चेक करेंगे तो हम धर्टन को हटा लेंगे अब यहां से रेखिए अपनी रवा जो है फूल के थूड़ा जादा हो गया है और इसकी कंसिंस्टेंसी जो है वो भी एकदम परफेक्ट है अब हम क्या करेंगे गैस के तरफ चलेंगे गैस पे हमने इटली मेकर में एक लिटर पानी डालके उबलने के लिए रख लिया इसके बाद हम क्या करेंगे इटली ट्रे को ग्रीस करेंगे तो हम थोड़ा थोड़ा तेल लेंगे और इसे ग्रीस कर लेंगे इससे क्या होता है अपनी इटली जो है उची परती नहीं है निकालने में बहुत ही आशाने से निकल जाती है तो ऐसे ही हम बागी के ट्रे भी ग प्रीश कर लिया, अब हम क्या करेंगे, इस मेटर में डालेंगे ब्लैक पेपर, तो यहां पे हम एक चमच ब्लैक पेपर डालेंगे, और आप बच्चों के लिए बना रहे हैं, तो इसे इसकीप कर लिए, नहीं तो यहां पे हम एक चमच चिली फ्लेक्ष डालेंगे, और इसे हम अच्छे से mix कर लेंगे, अब हम इसमें एक packet इनौ full शॉल डालेंगे और इसे हम एक ही direction में ऐसे mix कर लेंगे, इनौ डालने की बाद अपनी बेटर जो है वो फूल जाती है, अब हम इसे इक्वल मात्रा में तीन जगा डिवाइड करेंगे तो हम छोटे छोटे दो बॉल लेंगे और इसमें से हम थोड़ा थोड़ा बेटर अलद कर लेंगे तो यह एक ही सा और इसमें हम थोड़ा सा यह लेंगे अब हमें क्या करना है एक टटोड़ी को हम ऐसे वाइट ही रखेंगे और दुसरे में हम कैरेट घीश के डालेंगे यहाँ पे आप कैरेट जूस भी डाल सकते हैं लेकिन घीशा हुआ कैरेट का श्वाद मुवें बहुत सुन्दर आता है तो इसके लिए हमने यहाँ पे टैरेट घीश के डाला है और कलर को हमें औरेंज थोड़ा करना है तो हम इसमें वान फीच फूट कलर डालेंगे यह औरेंज फूट कलर है तो इसको हम डालके और घीश कर लेंगे कलर जादा नहीं डालना है हमें तो natural color ही पसंद है लेकिन इसे हम राश्टिये दिवस पे बना रहे हैं तो थोड़ा सा color यूज किये हैं मिल्कुल जड़ा सा अब हम इसे भी side कर देंगे अब दुसरी बॉल में हम डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और इसे हम mix कर लेंगे और इसे भी हम color देने के लिए one pinch food color डालेंगे हमें ज़्यादा mix नहीं करना है बिल्कुल one pinch color हमें डालके और इसे mix कर लेना है तो हमने तीनों बेटर तयार कर लिया है अब हम एक इतली ट्रे लेंगे और इसमें हम सबसे पहले white वाला बेटर भरेंगे तो जैसे आप सबको पता है mold में हम थोड़ा कम-कम ही बेटर डालेंगे क्योंकि इतली फुलने के बाद उपर दका जाती है अब हम दुसरे ट्रे में green color का paste डालेंगे तो हमें दो-दो चमच ही डालना है green वाला ट्रे हम साइर भर देंगे अब हम तिसरे ट्रे में orange color का बेटर डालेंगे तो इसमें भी हम दो-दो चमच डाल देंगे प्रे हमने वेरी कर लिया है अब हम गैस के तरफ चलेंगे तो हम एक कपड़ा के हां से धकन को हटा लेंगे क्योंकि धकन बहुत गरम है अब ध्यान से देखिए पानी में उबाल आ चुका है तो सक्से पहले हम वाइट वाला ट्रे सिट करेंगे green color का ट्रे सिट करेंगे orange color का अब हम इसे कपड़ा करके 20 मिनट तर तेज फ्रेम पे उबालेंगे 20 मिनट हो चुके हैं अब हम एक बार इटली को चेक करेंगे तो सक्से पहले हम धकन को हटा लेंगे अब ध्यान से रेखिए कितनी अच्छी अपनी इटली फुली हुई है अब हम एक टूस्पिक लेंगे और इटली को चेक करेंगे तो ऐसे हम बीच-बीच में बोध के और टूस्पिक चेक करेंगे बेटर बिल्कुल नहीं लग रहा है इसका मतलब अपनी इटली जो है ओपक चुकी है तो अब हम गैस के फ्लेम को आउस कर लेंगे और इसे ऐसे ही ठंडा होने देंगे अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे तो आप दीन वाला भी देखिए अच्छे से फुल चुकी है वाल्ट वाला भी इटली फुल चुकी है तो इसे हम और ठंधा करेंगे, बाद में हम डिमॉल करेंगे अब हम इतली को डिमॉल करेंगे, तो हम इस फून को पानी से थोड़ा सा गीला कर लेंगे और इसे ऐसे हम चम्मच के सहारे भुमाते हुए निकाल देंगे यह बहुत ही आसाने से डिमॉल हो जाता है इतली के हमने प्लेटिंग कर ली है, आप ध्यान से देखिए कितनी मस्त तिरंगा इतली दिख रही है खाने में यह बहुत ही टेस्टी है और बच्से तो इसे बुल मौच से खाते हैं क्योंकि यह तिरंगा दिख रहा है तो फ्रेंड्स अगर आज की मेरी तिरंगा इतली की रेश भी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमिट करना मत भूलिए धन्यवाद